लगता है कि अंकल जी की इस मुन्नी के साथ शादी हो चुकी है और अंकल जी देखो कैसे पप्पी शप्पी ले रहे हैं अरे अंकल जी प्लीज ऐसा मत करो और मुन्नी की तरफ देखो मुन्नी भी कम नहीं है बराबर वो भी लगी हुई है अरे अंकल जी तुम्हें ले जाए काले कच्छे वाले अरे काले कच्छे वाले नहीं तुम्हें ले जाएं बिना कच्छे वाले उठा करके यानि कि जन्होंने कच्छा तक भी ना पहना हो वो ले जाएं तुम्हें उठा करके अरे आंटी यह क्या कर रही है ऐसा मत कर है हमारे दिल में बिल्कुल धक धक हो रही ह इदर इस दुले की तरफ देखो, इसको कोई घोडी नहीं मिली, तब यार इसने एक नकली घोडी ली और बेट गया उसके उपर, और खुब जूटे माटे लिए जा रही हैं, अबुछ दूले कोई ढंकी घोडी ढूडी डूड लेता, घोडा ढूड लेता, अगर घोडी नह खाने आई होंगी और खुब स्वागत किया जा रहा है बेड़ और बक्रियों का इसे बोलते हैं इंसानियत हमने देखा है कि लोग सिर्फ लोगों को ही खाना खलाते हैं लेकिन यहां पर बेड़ और बक्रियों को भी खाना खला जाएगा और डांस वांस भी दिखाया सुनो आई है दोस्तों आखों में बिल्कुल आँसु आ गए यहर सच में बहुत ही दुखुआ मुझे बहुत ही खबरदार को यह आप में से हसा तो खैर इधर देखो इस दूले की तरफ दूला तो बिल्कुल में दूर बना पड़ा है लगता है कि इसकी चादी में संबाली और लगा सब्जियां काटने अरे दुले अपने आसपास कोई मुनी ढूंड उससे सब्जियां कटवा क्योंकि वो तो काटने में बिल्कुल महिर होती है तुम जाओ और दुलन को लेकर आ जाओ वहाँ पर दुलन बोल रही होगी कि मुझे साजन के घर जाना है है क्यार दोस्तो किसी की शादी में भी ऐसा ना हो कि शादी वाले दिन भड़वा हलवा ही भाग जाए यहां पर देखो अरे अंकल जी यह सब होने से पहले यानि कि यह शादी होने से पहले आखर तुम्हें कुछ क्यों नहीं हो गया पताने यारो इस अंकल ने ऊपर वाले कि आप से मुन्नी सेट नहीं हो रही तो इधर देखो इस बाई साब की तरफ इसको बाई के पीछ बिठाने के लिए कोई भी मुन्नी नहीं मिली तभी इसने आइडिया गुमाया एक गुडिया खरे दी और देखर बांधली सीट के पीछे और बिल्कुल यह अपनी पतनी वाल इनको देखना है बाकी चाहे कुछ भी हो जाए मुझे इसकी दुलन किसी भी हालत में देखनी है और देखो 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 इसकी दुलने यह बिल्कुल इसके ऊपर ही गई है जो भी इनका मतलब की जिसने भी इनका रिष्टा करवाया है बहुत ही समयधार है दोनों के दोन परनाक दुला और दुलन है यर शत्तिस के शत्तिस गुन मिला डाले इधर देखो दोस्तों शादी की तेल लेने यर आंटी यानी की दाधी अराम से सो रखी है बुल रही होगी की शादी वादी का क्या करना ये साले ऐसे डीजे पर नाशते रहेंगे अप उनको चाहिए सिर् अराम सोफे पर अराम से गोड़े बेचकर सोई पड़ी है फोलो करो येर सब्सक्राइब बिटन को उखाड फेंगो हर रोज शाम चार पांच ओजे आपको नई वीडियो मिल जाया करेगी है ना हसते रहा करो